इधर चोर पटना के इंडस इंड बैंक के ATM को लूटने का प्रयास कर रहे थे और उधर मुंबई के ब्रांच का मुख्य शाखा का अलार्म बजता है और उसके बाद वहां से वो लोग इन्फॉर्म करते हैं पटना के बुद्धा कॉलोनी के थाने वालों को, और थाने वाले दौड़कर जब पटना के बुद्धा कॉलोनी में इंडस इंड बैंक के ATM में जाते हैं तब उनको दिखता है कि दो लोग उस ATM को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे। टेक्निक इतनी बढ़ गई है, टेक्नोलॉजी इतनी आगे जा चुकी है कि पटना के ATM को तोड़ने का जब प्रयास हो रहा था तब बंबई के मुख्य शाखा में अलार्म बज गया और अलार्म बजा तो पटना के ATM से 20 लाख रुपए जो लूटे जाने वाले थे वो बचा लिए गए। बुद्धा कॉलोनी के थाने के लोग उस इंडस इंड बैंक के ATM के पास पहुंच गए और जब वो पहुंचे तो उन्होंने देखा कि मुंबई के जो मेन ब्रांच से इंफॉर्मेशन उनको दी गई है वो बिल्कुल सही थी। पूरी कहानी जब आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि टेक्नोलॉजी का असली काम क्या है और कैसे टेक्नोलॉजी ने एक तरीके से कब्जा कर लिया है चोरों के दिमाग पर। वो चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, अब शायद चोरी नहीं कर पाएंगे। हम आए दिन सुनते हैं कि ATM को लूट लिया गया, हम आए दिन सुनते हैं कि ATM को उखाड़ कर ही चोर लेकर चले गए, लेकिन पटना के बुद्धा कॉलोनी के इंडस इंड बैंक के ATM में चोरी होने वाली थी और उस चोरी को बंबई के मुख्य ब्रांच वालों ने रोक लिया। अब ये कैसे रोका, पूरी कहानी आपको तफसील से सुनाएंगे, आप एकदम ध्यान से सुनिएगा। मुंबई में जो इंडस इंड बैंक का मुख्य शाखा है, यानी कि जो मेन ब्रांच है, वहां पर इस बात की तस्दीक होती रहती है कि जो देश भर में इंडस इंड बैंक का ATM है उसका हाल क्या है। एक टीम है जो बैठकर सीसीटीवी में देखते रहती है कि अलग-अलग ATM में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है, और वहां पे जो मुख्य ब्रांच है वहां के जो पांच सात लोग हैं जो डेडिकेटेड यही काम करते रहते हैं। रात को क्या हुआ कि अलार्म बजता है। जब अलार्म बजा तो मुख्य ब्रांच में जो लोग बैठे हुए थे उनको लोकेशन दिखाई दिया पटना के बुद्धा कॉलोनी का ATM. उन्होंने बुद्धा कॉलोनी को पुलिस वालों को फोन किया और कहा कि बुद्धा कॉलोनी में जो इंडस इंड बैंक का ATM है उसके भीतर दो लोग लोहे का हथियार लेकर घुसे हुए हैं। बुद्धा कॉलोनी के थाने वालों को विश्वास ही नहीं हुआ। उनको लगा कि बंबई वालों को कैसे मालूम पड़ गया कि पटना के एक जगह पर ATM लूट होने वाली है। लेकिन मुख्य ब्रांच वालों ने कहा कि हम 100% गारंटी लेते हैं कि बुद्धा कॉलोनी में जो इंडस इंड बैंक ATM का जो बैंक का ATM है वहां पर कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। अब बुद्धा कॉलोनी के थाने वाले वहां पहुंचते हैं और जैसे ही वो वहां पहुंचते हैं वैसे ही वो दो लोगों को हथियार लेकर भागते हुए देखते हैं। भारी बारिश हो रही थी, अंधेरा था वहां पर, इसीलिए वो दो लोग तो भाग गए और तब तक मुंबई के मेन ब्रांच वालों ने उसका सीसीटीवी फुटेज बुद्धा कॉलोनी के थानाध्यक्ष साहब को भेज दिया था।
थानाध्यक्ष साहब जब वो सीसीटीवी फुटेज देखते हैं वो भी चौंक जाते हैं और उसके बाद पुलिस अब सघन जांच कर रही है, छापेमारी कर रही है और उस सीसीटीवी फुटेज के माध्यम से उन लोगों को पकड़ने का प्रयास हो रहा है जो लोग इंडस, इंडस इंड बैंक का ATM लूटना चाहते थे। लेकिन टेक्नोलॉजी की बात आज खूब हो रही है। बताया जा रहा है कि अगर कोई वाकई में चोरी होने से रोकना चाहे तो कोई चोर इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ जो चोरी कर लेगा। और टेक्नोलॉजी का प्रयोग कैसे होता है यह भी इंडस इंड बैंक वालों ने बता दिया है। मुख्य ब्रांच में यह पता होता है कि देश भर में कहां-कहां किस बैंक का ATM है। अब वो ATM का निगरानी करते हैं। निगरानी भी दो दस पांच लोगों की टीम करती है। वहां पे जो सीसीटीवी लगा होता है उसके फुटेज को देखती रहती है और जहां भी ATM में कुछ भी गड़बड़ी होती है उनको अलार्म बज जाता है। वही अलार्म बजा था पटना के बुद्धा कॉलोनी स्थित इंडस बैंक, इंडस इंड बैंक का ATM के लिए। उन लोगों ने बिना देर किए पुलिस वालों को बताया और पुलिस वालों ने बिना देर किए वहां पर छापा मारा और हथियार लिए दो आदमी को भागते हुए भी पटना की पुलिस ने देख लिया। एफआईआर दर्ज कर ली गई है, जांच भी की जा रही है और इस बात का पता लगाया जा रहा है कि आखिर वो दोनों कौन थे। ATM लूट आज के दुनिया में बहुत आम हो गया है। आप रोज ये खबर पढ़ते होंगे कि ATM उखाड़ लिया गया, ATM से 10-15 लाख चुरा लिया गया और पटना के बुद्धा कॉलोनी के इंडस इंड बैंक के जो ATM थे उसमें 20 लाख रुपए मौजूद था। 20 लाख रुपए मुंबई के मुख्य ब्रांच वालों ने बचा भी लिया, सीसीटीवी फुटेज देकर उन लोगों को कटघरे में भी खड़ा कर दिया और अब पटना पुलिस का ये काम है कि वो कैसे भी उन लोगों को पकड़े। और लोग बाग बहुत खुश हैं कि ऐसा टेक्नोलॉजी आ गया है कि मेन ब्रांच वालों को ही मालूम पड़ जा रहा है कि कौन से ATM में कुछ गलत हो रहा है और ऐसा अगर होते रहा तो ATM लूट एकदम खत्म हो जाएगी और कोई भी ATM लूटने के बारे में सोच भी नहीं सकता है। बाकी पटना पुलिस उन दोनों को कब तक पकड़ती है इस पर कोई अपडेट आएगा हम आपको इत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।